मखाना के बारे में तो आप सभी जानते होंगे, लेकिन हमारे बच्चे के लिए ये कैसा होता है ये भी जानना ज़रूरी है। और मखाना हम अपने बच्चे को कितने मन से देना शुरू कर सकते हैं और इसके क्या-क्या फ़ायदे आपके बच्चे को होंगे, और इसकी एक बहुत ही अच्छी रेसिपी मैं वीडियो के लास्ट में शेयर करूंगी, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि मखाना हमें बच्चे को कब देना चाहिए। तो जब आपका बच्चा छः महीने का हो जाए तभी हम उसे मखाना देना शुरू कर सकते हैं। हाँ, शुरुआत में आपको थोड़े ही थोड़ी क्वांटिटी में देना शुरू करना है। अब मखाना ऐसा होता है कि ये आसानी से डाइजेस्ट हो जाता है, इसलिए हम इसे छः महीने के बच्चे को भी दे सकते हैं और मखाना हम गर्मियों के मौसम में भी दे सकते हैं। अब जब मखाना देना शुरू करें तो शुरुआत में हम बच्चे को मखाना की खीर दे सकते हैं, मखाना की प्यूरी दे सकते हैं या किसी और फूड में भी मखाना का पाउडर बनाकर डाल सकते हैं। और मखाना में Calcium, प्रोटीन और फाइबर बहुत अच्छी मात्रा में होता है, इसलिए बच्चों की हड्डियाँ इससे मजबूत होती हैं, बच्चों की मसल्स, मांसपेशियाँ बहुत अच्छे से मजबूत होती हैं, जिससे बच्चा जल्दी चलना सीखता है, बैठना सीखता है और बच्चे की हर एक्टिविटी बहुत अच्छी होती है। और मखाना में फाइबर बहुत होता है, इसलिए ये छः महीने के बच्चे को भी आसानी से डाइजेस्ट हो जाता है। अब चलिए हम देखते हैं मखाना की एक बहुत ही अच्छी रेसिपी जिसको आप इस गर्मियों में भी अपने बच्चे को दे सकते हैं। सबसे पहले मखाना को हमें लेना है। एक कटोरी मखाना यहाँ पे लिया है और इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। अब इसको हमको ड्राई रोस्ट ही करना है। धीमी आंच पर थोड़ी देर तक चलाते हुए ड्राई रोस्ट करेंगे। जब ये हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा इसका, उसके बाद हमें गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और उसके बाद इसको हम एक मिक्सर जार में डालेंगे और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद ये बहुत ही अच्छा सा पाउडर बनकर तैयार हो जाएगा। अब इस पाउडर को अगर आपका बच्चा छः महीने का है तो आप एक ही चम्मच से शुरुआत करें और जैसे जैसे बच्चे की एज बढ़े वैसे आप एक से दो चम्मच, तीन चम्मच शुरुआत कर सकते हैं। और इसको हम दो से तीन चम्मच डालने के बाद इसमें हम गुनगुना पानी थोड़ा सा ऐड करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद ये बच्चे के लिए बिल्कुल तैयार है। हाँ, जब बच्चा एक साल का हो जाए तब आप इसमें पानी की जगह दूध ऐड करें तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करेगा। एक साल से छोटे बच्चे को आप अगर दूध देना चाहती हैं तो फार्मूला मिल्क में दे सकती हैं, वरना एक साल के बाद आप इसे काउ मिल्क में बनाकर दे सकती हैं। ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी है। गर्मी में भी आप आसानी से बेझिझक होकर इसको दे सकती हैं और ये बच्चे को फ़ायदा पहुंचाएगी। वीडियो पसंद आई हो तो जल्दी से लाइक करें और इसको शेयर भी करें और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।